हेलो फ्रेंज वेल्कम टू यार यूटीव चैनल इंग्लिश फैमिली 87 सो आप जेड़ा अपना नॉवल है ओलिवर ट्विस्ट एस दी अपना समरी है जेड़ी पिंजबी दे विच्छ समझाईया तौ अनू और एस दी अग्गे आपना क्रेक्टर स्केच ने येड़े लॉं एड़े चैनल आपना लग्ट्र स्केच अपर करने जारे है हूं है फैगिन फैगिन दाक्रेक्ट्र स्केच वर देखो स्टाट हर दिया है इंपॉर्टेंट करेक्टर है फैगिन फैगिन ओल्ड मैन नहीं लंडटन दे विचे रेंद आ हे अर्ड उमर यह मतलब बुद्डी उमर देगा उमर काफी है इस दी हूँ टीचेज यंग होमलेस बोईज हो टू बी पिक पॉकेट मतल जो की ये ये यंग बोईज ने होमलेस बोईज ने जिस तरह की ओलिवर ट्विस्ट थी उनना नू हो जेव का तरह मतल बना हो दा जेव कटन दिया जा चोरी करन दिया कह सक्ट आप उनना उनने टीचिंग हो टीच कर देवना नू सख्या हो दै देन फैंसेज दा स्टोलन गुड़्ज अते ओस्तों बाद जेड़ा चोरी कीता हो है माल है फैंसेज उनना चोरी कीते गे माल दी वर्तो करना उस्तों बाद उनना चीजा नू किस तरह वर्तो करनी है मतलब जो माल आप चोरी कर देया ते ओ भी उनना नू हो सिखाऊंद है इन फैगन डिकन्स हैज ट्राइड टू पॉर्ट्रेड अ क्रेक्टर फैगन दे करेक्टर दे विच आपनो जड़ा राइटर एडिकन्स है उसने एक जही पिक्चर जड़ी आपनो दिखाईएगी जो मतलब है हिमन नेचर जड़ा उस दी कॉम्पलेक्सिटी नू जड़ी आपनो दरसां दिया इक वक्त नेचर हों दे बहुत गुस्ते हो जड़ा और एक वक्त बहुत जड़ा प्रॉयट हो जड़ा एक वक्त मतलब पूरा निर्दई बन जड़ा और एक वक्त किसे नार सुहाँनो पू ते एड़ी ओ दखाऊंद है सो इस ओस नेचर नों कहने ने complex nature सो यड़ा फैगन है ओस दा nature भी complex है करे किस तरह दे करे किस तरह दा in anger he is very terrible जो तो गुसे दे बिचे हुंदा हो बहुत ज़ादा मतलब खतरनाख है but on ordinary occasions पर आम मौक्यां दे उपर अक्सर he also jokes which gives him the nickname जो की मतलब उस नो nickname भी दिन दा है उस दा nickname है फैगन दा उस नो कहा जन दा है the merry old gentleman the merry old gentleman है उस दा नाम है रख्या गया nickname it is clear that फैगन's high status among the thieves is due to his many qualities मतलब उस दे बिचे बहुत सारी qualities ने एसे लही चोरान दे बिचे उस दा स्टेट से हो हाई है चोरान दा सरदार है ना हो he is he is smarter than his companion अपने यड़े companion ने उस दे साथी यड़े चोर ने उनना तो ज़्यादा समार्ट है हो फैगन कैन एक्ट like an angry young man ओ एक angry young man दी तरह मतलब act कर सकता है or can be as bad as size जा फिर आपका कह सकता है इनना और उनना बुरा-जाइकस है ओ भी उनना बुरा बन सकता है मतलो सदे नीच्चर दे भिच बॉरई भी हागी है फैगां दे नीचर दे भिच फैगन अन् Wallace Tren इनेच्चर दे बिच है सब कुछ फैगन नूं he gives a lecture to Oliver and Clay Paul on the on the interdependence of lawbreaker lawbreaker मतलब कानून तोड़न वाले interdependence हुंदा है आपसी मतलब आपसी निर्पर तभी कुदुज्यों पर निर्पर करना इसलिए हो Oliver अते क्लाइपॉल नू लेक्चर दिन दा है का दे बारे के जड़े lawbreaker हुंदे ने कानून तोड़न वाले चोर कहलो कुछ भी कहलो क्रेमिनल उनने डी आपसीदे विच मतलब आपसीदे विच उनना दा निर्परता हुंदी है मालो जी में दो चोर ने बेशक एक दूसरे न नहीं जान दे बट फिर भी एक दूसरे उपर निर पर रहं देने हो मतलो साथ देना चाही दा है एक दूसरे दा चोरानो भी बेशक क्रिमिनल लाइफ है बेशक कोई भी है एक एना चाहूद है हो फेगन हैज अमेजिंग सैल्फ कंट्रोल और उस się उपाइप इस उनुग आपने आपते एवन अंडर एक्स्ट्रीम स्ट्रेस बहुत यारा स्ट्रेस सदे क्टी के वी रहए N कि आपने आप ते क्योंकि Oliver दे नाडो सुनों थोड़ी मतलब देया पावना दखाऊं दी सी नैंसी बट on hearing this news पर एक ख़बर सुनके he controls over himself अपने आपते उसने control कीता and encourage Sykes to kill Nancy अते Sykes नू encourage कीता के Nancy नू मार दे Nancy Sykes दी लवर सी गी meanwhile he controls himself enough to caution Sykes against excessive violence मतलब जो Sykes बहुत जादा वाइलेंस कर दे नैंसी नू मार दे उनू भी फैगन अपने आपते control रख दे उसनू नहीं रोकदा he always keeps in mind the risk of careless moves उनू पता है के जड़े मतलब चोर जड़ी criminal life है उस दे विचे risk है जड़ा हो बहुत जरूरी है ते मतलब थोड़ा careless भी उस दे विचे रहना पहनदा है criminal life दे विचे human feelings are also seen in fagun's nature उस दे nature दे विचे feelings भी दिखें जा सकते हैं human feelings on many occasions बहुत सारे मौकियां थे he shows sympathy towards Oliver Oliver दे ना sympathy भी मतलब दुखां हो दे हो यह उसम देखें गया है one night he lovingly convinces Oliver about theft एक राद की यह Oliver नू convince करने जाना है चोरी करने जाना है he stops himself from disturbing the child's sleep ते Oliver यह दो सुत्ता पहा हूं दे Oliver ते हो अपने अपनों रोक दे के Oliver नू नी दे विचे नाज गया जावे the next day he tells Oliver to obey Sykes without making any excuse ते अगले दिन हो कहना है कि जड़ा साइक्स है उस दी मतलब तूँ करनी है गलबात सारी मननी है बिना किसे excuse तूँ Fagun's appearance is perfectly suited to his evil deeds जड़े उस दे मतलब बुरे कमने उस दे खुली है शाकल है उस दी बिलकुल सूट कर दी है मतलब देखनों भी उस लगद है के है मतलब क्रीमिनल हैगा क्रीमिनल लाइफ रहे उसनों रिप्रेजेंट कर दे है He looks like a devil's son ओह मतलब शैतान दे बच्चे ली तरह लगद है Because of his red tangled hair क्योंकि उस दे लाल लाल जड़े वाल ने मतलब कुंगरा ले जे वाल ने उनना तो देखनों लगद है कि किस तरह को सैतान दा बच्चा हुए Long sharp teeth मतलब जड़े लंबे लंबे उस दे दंदने And ability to think and move ते उस दे अबिल्टी है सोचन दी आते कम करन दी Move करन दी जो कुछ भी हो करन दे In short, Fagan is the undisputed king of the criminal world Criminal world दा एक हो undisputed मतलब king हैगा राज हैगा Criminal world दा He brings young ओ मतलब यड़े यँग बच्चे ने Oliver दी तरह उनना उनलिया होँद है Innocent Children जड़े की Innocent Children ने to a world of crime Crime दी दुनिया दे विच उनना लेके होँद है हो छोटे बच्चे नू But he himself stays away from crime पर ओ आप crime तो दूर रहन दा है मतलब के बच्चे नू लेके होँद है उनना चोर बना होँद है अथे उनना तो चोरी करवाँद है But आप दूर रहन दा है जिस तरह के अपा फिल्मा दे विच देख दे है सिर्फ दूसरे नू चोरी करवाँद है अथे चोरी दा माल है जड़ा होँद होँद है So AC क्रेक्टर स्केच ओफ सेगन मेन क्रेक्टर है So जेकर चंगा लगी है वीडियो चंगी लगी है असान लगी है ताम वीडियो नू लाइक ते शेर जुरू करो और जेकर चैनल उपर नवे हो ता चैनल नू सब्सक्राइब करना बिलकुल नहीं पूलना So मिल दियां अगली वीडियो लेके अगला क्रेक्टर लेके उन तक देव इजाज़त Thank you so much